हे गाइस, आज हम इस वीडियो में बात करेंगे writing task 1 के बारे में और उसकी टाइप होगी Horizontal Bar Graph। इसकी काफ़ी स्टूडेंट रिक्वेस्ट कर रहे थे, सो स्टूडेंट की रिक्वेस्ट में मैं ये जो bar graph है वो अपलोड करूँगी और मैं टास्क 1 की काफ़ी टाइप्स जो है ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ, उसका लिंक जो है मैं डिस्क्रिप्शन में रख दूंगी और, और भी जो बाकी टाइप्स बचे हैं वो भी मैं जल्दी वीडियोस अपलोड करूंगी। इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और जो आज का मैं Horizontal Bar Graph जहाँ पे डिस्क्राइब करूंगी, ये बहुत ही स्टूडेंट को टफ लगता है, ये bar graph मैं आज जो है एक्सप्लेन करने जा रही हूँ और ये मैं पेपर पे एक्सप्लेन करूंगी ताकि आप लोगों की हेल्प हो सके और आप लोगों को क्लियरली विजिबल हो मैं क्या समझाना चाहती हूँ और आप लोग इस bar graph को अच्छे से समझ सकें। सो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। So the statement is, the chart below gives information about how families in one country spent their weekly income in 1968 and in 2018. इस चार्ट में ये इन्फॉर्मेशन दी गई है कि कैसे एक कंट्री की जो फैमिलीज हैं वो वीकली जो उनकी इनकम होती है वो कैसे स्पेंड करती हैं, किस ईयर में, 1968 एंड 2018, 2 इयर्स की बेसिकली यहाँ पे बात की गई है। अगर हम ग्राफ देखें तो नीचे यहाँ पे उन्होंने कुछ जो है कमोडिटीज और कुछ गुड्स यहाँ पे दिए हुए हैं, अलग-अलग पर्पस के लिए वो जो है स्पेंड करते हैं अपनी मनी, जैसे food, housing, fuel and power, clothing and footwear, household goods, personal goods, transport, leisure. अब यहाँ पे जो डार्क लाइन है वो है 1968 की और जो लाइट लाइन है वो है 2018 की। सो अगर हम नीचे देखें तो एक्स एक्सिस पे परसेंटेज गिवन है कि कितने कितने परसेंट वो अमाउंट के स्पेंड करते हैं। सो बेसिकली अगर बात की जाए, अगर हम ग्राफ देखें तो हमें क्या पता चल रहा है। अगर ओवरव्यू की बात करें तो ओवरव्यू में अगर हम ब्लैक लाइन को देखते हैं तो ज़्यादा, सबसे ज़्यादा जो स्पेंड उन्होंने इनकम का किया वो है फूड पे, किस ईयर में, 1968 में। अगर हम 2018 की बात करें तो सबसे ज़्यादा रहा है लेजर एक्टिविटीज़ पे, मतलब उन्होंने जिस जगह पे ज़रूरत भी नहीं थी या लेजर एक्टिविटीज़ जो भी थी वहाँ पे उन्होंने स्पेंड किया था ज़्यादा। सो ये हमारा हो गया ओवरव्यू। इसको लिखने का वे अलग-अलग भी हो सकता है कि कैसे आपने लिखना है वो भी मैं आपको बताऊंगी। अब करते हैं इसका इंट्रोडक्शन कि कैसे हम इंट्रोडक्शन लिख सकते हैं। पहले तो ये कि ये है तो bar graph, बट कौन सा है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल। ये Horizontal Bar Graph है। यहाँ पे मैं आपको जो है यहाँ पे बता भी देती हूँ कि कितने कितने परसेंट यहाँ पे नियर अबाउट है। जैसे ये 35% है, ये यहाँ पे गिवन है 16%। देन हाउसिंग का ये 10% है तो यहाँ पे 19% या नियर अबाउट 18% बोल सकते हो। अगर फ्यूल का देखें तो फ्यूल का 6% एंड 4%, क्लॉथिंग का 10% एंड देन 5%, और ये हमारा है 8%, this one is 8% and 4%, एंड ट्रांसपोर्टेशन की अगर बात की जाए तो this is eight percent and fourteen percent. जो लेयर एक्टिविटीज़ है तो पहले ये था नाइन परसेंट और देन ये हो गया ट्वेंटी टू परसेंट। सो ऐसे करके आप यहाँ पे वेरिएशन के साथ कैसे लिख सकते हो, कई बार डिफरेंस ले लीजिए, कई बार देख लीजिए कितना इंक्लाइन हुआ है, देन देख लीजिए उनका जो रिस्पेक्टिवली वाली टाइप है कि कितना पहले ईयर में था, सेकंड ईयर में कितना हो गया, जहाँ आपस में जितने भी उन्होंने पर्पस दिए हैं उनको आपस में कंपेयर कर लीजिए ताकि हर लाइन में वेरिएशन हो। चलिए अब हम बात करते हैं इसकी इंट्रोडक्शन की। That is the rendered horizontal bar graph delineates the information about weekly expenditure of families of a nation for distinct purposes in two years that are 1968 and 2018. जो Horizontal Bar Graph है यहाँ पे शो कर रहा है इंफॉर्मेशन जो वीकली उनका खर्च है, एक्सपेंडिचर मतलब खर्च जो फैमिलीज करती हैं किसी नेशन की अलग अलग पर्पस के लिए टू इयर्स में। कौन से टू इयर्स है? 1968, 2018। अगर हम देखें तो ये टोटल टाइम पीरियड बनता है फिफ्टी इयर्स का। फिफ्टी इयर्स के बाद की बात की है, पहले इतना था, फिफ्टी इयर्स बाद ऐसा हो गया, तो फिफ्टी इयर्स को हम लोग फाइव डेकेड्स भी बोल सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि जो वन डेकेड होता है वो इक्वल टू टेन इयर्स होता है, तो फिफ्टी इयर्स का टाइम पीरियड हो गया फाइव डेकेड्स। अब इसके ओवरव्यू की अगर बात की जाए तो जैसे मैंने बताया था कि पहले ईयर में फूड पे ज़्यादा स्पेंड हो रहा था, बाद में लेयर एक्टिविटी पे है, तो आप बोल सकते हो in an overview it is vividly visible that in the first mention year, जो पहला मेंशन ईयर है, maximum weekly expense of families was on food. जो मैक्सिमम एक्सपेंस था, खर्च था, वो किस पे था? फूड पे था। वेल्स, अब यहाँ पे वाइल भी हो सकता है, वेयर एस भी हो सकता है। आफ्टर फाइव डेकेड्स, पाँच जो पचास सालों के बाद, this place was taken by leisure activity. ये प्लेस किसने ले ली? लेयर एक्टिविटी में। मीन्स मैक्सिमम एक्सपेंस किस पे हो गया? लेयर एक्टिविटी पे। आप ऐसे भी लिख सकते हो। सेकंड जो ऑप्शन है ओवरव्यू लिखने की वो भी आपको बता देती हूँ। अगर आपको लगता है कि आपकी वर्ड लिमिट एक्सीड हो जाएगी तो वो थोड़ा लेंथ में छोटा है, आप वैसे लिख सकते हो। In an overview, it is evident that maximum weekly expense amount of families was on food in 1968, whereas in 2018 it was on leisure activity. Maximum expense पहले फूड पे था, बाद में वो लेयर एक्टिविटीज पे हो गया। तो ये ऐसे करके आपकी थोड़ी सी वर्ड लिमिट जो है वो कम हो सकती है। अब बात करते हैं हमारे बीपी वन की। अब अगर हम देखें तो ग्राफ में किसकी वैल्यू डिक्लाइन गई है, किसकी इंक्लाइन, वो पहले देख लेते हैं। फूड की भी डिक्लाइन गई है, हाउसिंग की इंक्लाइन गई है, फ्यूल की डिक्लाइन, क्लोथिंग की भी डिक्लाइन, और ये इक्वल रहा है। और जो पर्सनल गुड्स हैं इसकी भी डिक्लाइन गई है, देन इसकी इंक्लाइन गई है और इसकी भी इंक्लाइन गई है। डिक्लाइन वाले हैं वन, टू, थ्री और फोर। ये मैं चारों जो है वो लिख रही हूँ बीपी वन में। और इंक्लाइन वाले हैं वन, टू एंड थ्री, और उसके साथ इक्वल वाला मैं लिखूंगी बीपी टू में। चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं हमारा बीपी वन।
टू कमेंस विद ये हम बीपी स्टार्ट कर सकते हैं, हैविंग अ क्विक ग्लांस भी लिख सकते हो। In 1968 35% of weekly income of families was expended on food. Expended मतलब स्पेंड करते हैं फूड पे, which became almost half after 50 years and became 17. जो बाद में 50 सालों के बाद ऑलमोस्ट हाफ हो गई थी और 17 बन गई थी। 35 का हाफ थी 17, ऑलमोस्ट हाफ बोला है यहाँ पे, मतलब एग्जैक्ट हाफ नहीं है। सिमिलरली ये हमारा यहाँ पे एक कनेक्टर है, क्योंकि जैसे इसकी कम हुई थी वैसे आगे भी बात करें तो सिमिलर चीज होने जा रही है। Similarly 10% and 8% of weekly income were disbursed by families on clothing and footwear and personal good respectively in the first mentioned year. 10% और 8% जो वीकली इनकम थी वो किस पे डिसबर्स हुई थी, इसका मतलब भी होता है स्पेंट। किस पे स्पेंट हुई थी? क्लोथिंग एंड फुटवेयर पे और पर्सनल गुड पे रिस्पेक्टिवली। रिस्पेक्टिवली कहने का मतलब क्लोथिंग की जो है वो है 10% और पर्सनल गुड की है वो है 8%। कब की बात है ये? फर्स्ट मेंशन ईयर की, मतलब 1968 की। With the passage of half century, half century होता है 50 ईयर्स का टाइम पीरियड, तो 50 ईयर्स के टाइम पीरियड के बाद दिस शेयर, शेयर क्योंकि परसेंटेज की बात कर रहे हैं तो हम यहाँ पे परसेंटेज भी लिख सकते हैं और शेयर भी लिख सकते हैं। ये शेयर जो था ये हाफ हो गया था फॉर बोथ कमोडिटीज, दोनों चीजों के लिए। कमोडिटीज इसलिए लिख रही हूँ क्योंकि फुटवेयर और क्लॉथिंग भी एक चीज है, पर्सनल गुड्स भी चीजें हैं, तो कमोडिटीज। मोर ओवर इसके अलावा only 2% decline was witnessed in the spending amount of families on fuel and power in the given duration, which was 6% in the initial year. अब बात कर रहे हैं जो हमारा था फ्यूल एंड पावर का, तो 2% डिक्लाइन देखने को मिला है उनकी स्पेंडिंग में, जो कि पहले ईयर में कितना था, 6% in the initial year. First year को हम लोग इनिशियल ईयर, अगर पहले ईयर में 6% था, बाद में 2% डिक्लाइन हुआ तो ये तो ऑब्वियस है कि वहां पे कितना हो गया बाद में 8% हो गया। सो ऐसे करके आप अपना बीपी वन कर सकते हो। देन बात करते हैं हमारे बीपी टू की, प्रॉबिंग अहेड। मैं ये छोटा सा कनेक्ट इनिशिएटर जो है वो यूज कर रही हूँ क्योंकि यहाँ पे आपकी वर्ड लिमिट जो है वो एक्सीड हो सकती है, that's why. The rate of weekly expenses by families on housing was 10% in 1968, which was upsurged and accounted as 18% in 2018. जो रेट था, रेट मतलब परसेंटेज तो वीकली एक्सपेंस की, उसका 10% जो था वो किस पे स्पेंड होता था, हाउसिंग पे, जो किस ईयर में था 1968, जो बाद में अपसर्ज हो गया मतलब इंक्लाइन हो गया और कितना रह हो गया बाद में 18% हो गया 2018 में। फर्दर मोर उसके बाद 8% and 14% of weekly income of families was spent on transportation in 1968 and 2018 orderly. अब 8% और जो 14% था वीकली इनकम का जो फैमिलीज का वो स्पेंड होता था ट्रांसपोर्टेशन पे। पहले जो था वो 68 का था और अब वो 6% बढ़ गया तो कितना हो गया है 14% का किस ईयर में, 2018 में। ऑर्डरली मतलब कि पहले वाला पहले ईयर का, सेकंड वाला सेकंड ईयर का। लाइक दिस, ये हम लोग लाइक वाइज भी यहाँ पे बोल सकते थे, लाइक दिस भी बोल सकते हैं। Like this a sharp surge या incline of 13% was witnessed या observe in case of leisure activities as, अब 13% इंक्लाइन देखने को मिला है, ऑब्जर्व किया गया है। अगर विटनेस पहले लिखा बाद में आप ऑब्जर्व लिख सकते हो। किस केस में, लेजर एक्टिविटीज के केस में, जैसे कि 1968 में जो फैमिली थी वो सप्लर्ज करती थी 9% लेजर एक्टिविटी पे। सप्लर्ज का मतलब भी होता है स्पेंट, स्पेंड करती थी 9% लेजर एक्टिविटी में, जो बाद में 22% हो गया पाँच जो डेकेड्स हैं उनके बाद, मतलब 50 इयर्स के बाद। बिसाइड दिस, इसके अलावा अब रह गया हमारा जो इक्वल प्रोपोर्शन था। Similar fraction of weekly expenditure was spent on household commodities by the members of family. किसके द्वारा वीकली एक्सपेंडिचर जो था वो स्पेंड होता था हाउस होल्ड कमोडिटीज पे, जो कौन स्पेंड करते थे, जो फैमिली के मेंबर्स थे, in the given time frame which was 8% each. In the given time frame में जो कितना था 8% था ईच, कहने का मतलब दोनों ईयर्स में ही इतना था जितना वो हाउस होल्ड कमोडिटीज पे स्पेंड करते थे। हाउस होल्ड का मतलब होता है घर में रहने वाली घर की चीजें जो होती हैं उसको हाउस होल्ड कमोडिटीज बोला गया है। ऐसे करके आप कर सकते हो बीपी टू। सो ये था हमारा आज का bar graph. स्टूडेंट की काफ़ी रिक्वेस्ट थी इसके बारे में, सो मैंने इसको ब्रीफली सिंपल वे में एक्सप्लेन करने का ट्राई किया with lot of variation and vocabulary word. So ऐसे करके आप लोग भी जो है पहले एनालाइज कीजिए कि क्या डायग्राम में गिवन है, आफ्टर दैट ट्रेंड देखिए कौन सा चल रहा है, डिक्लाइन किस में है, इंक्लाइन किस में है, ताकि आपको लिखना आसान हो सके। आफ्टर दैट ही आप अपना बीपी वन और बीपी टू लिखना स्टार्ट कीजिए। अगर आप सीधा फर्स्ट से स्टार्ट होकर लिखते जाएँगे, कंफ्यूज होते चले जाएँगे, कुछ भी पता नहीं चलेगा किसके बारे में बात करें, कभी इंक्लाइन होगा कभी डिक्लाइन होगा। तो पहले ऐसे करके उसको थोड़ा सेग्रीगेट कर लीजिए कि किसको पहले लिखना है और किसको बाद में लिखना है। सो होप है कि आपको ये वीडियो पसंद आई होगी and please share this video with your friend ताकि उन लोगों की भी हेल्प हो सके। Thank you so much, have a nice day.